तो दोस्तों देखा आपने ये जो प्रॉपर्टी दे 10-50 का बना हुआ था और ये प्रॉपर्टी आपके लिए लेकर आए हैं मा भगवती बिल्डर्स जो कि सिर्फ प्रॉपर्टी नहीं एक भरोसा भी आपके लिए लेकर आते हैं नवश्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे प्रॉपर्टी चैनल पर जहांपर हम लाते हैं आपके लिए हर बार एक नई प्रॉपर्टी तो इसी कंटिणेशन में आप मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक न्यू कंस्ट्रॉक्टेड प्रॉपर्टी जो आप मेरे पीछे देख सकते हैं यह वाली जो प्रॉपर्टी है इसका कंस्ट्रक्टेड एरिया है दस पचास का तो और इसकी लोकेशन में आपको बता रहा हूं यह लोकेशन स्विचेटेड है विदूर नगर में जो कि आप कह सकते कि इंदोर शहर में ही है प्रॉपर्टी शेहर से बा किलो मिटर पर सिचुएटेड है अब तो दोस्तों यह जो प्रॉपर्टी की लोकेशन है यह हवा बंगला में रोड से हाड़ली एक से डेड़ किलो मिटर ही अंदर है और यहां पर अभी जो रोड बनने वाला है तीस फीट का रोड प्रस्तावीत है जो कि बहुत ही जल्द जल्दी बन जाएगा और कंप्लीट हो जाएगा और सबसे अच्छी खास बात यह रहीगी रोड बनते से ही आपकी प्रॉपर्टी के रेट चार से पांच लाग रुपे इंक्रीस हो जाएगा आईए अपन देखते हैं इस प्रॉपर्टी के बारे में और ज्यादा डिटेल में प्रॉपर्टी है कि यहांसी आप देख सकते हैं यह बलॉगšय का फ patents के लिया प्रेट के इनट्रेंसwesti यहां सामने ब्लॉक लगे हुए है्-धाल ऑन अच्छे से अप आईए हम आपको अंदर लेके चलते हैं यहां पर आपको ग्रिलिंग का गेट मिल जाता है यहां प सो यहникने कि पर जाए तो यहाँ पर आपको अच्छा एरिया मिल जाता है है यहाँ पर इसके लिए बोरिंग जरवत लगती है तो आप बोरींग से पाली भर सकते हैं इसके यहाँपर आपका अच्छा कुछ फॉडबर पार कर सकते हैं यहां पर दो से तीन कुविलर आपके आरम से पार्ख हो सकती है इसके बाद हम यहां से अंदर चलते हैं को यहां पर देखने को मिलता है एक बहुत ही बढ़िया हॉल यह देखिए यहां पर इस हॉल की खास बात यह है कि यहां पर अच्छा बढ़िया वाट ट लगा सकते हैं reach यह से आगे बढ़ते हैं तो यहां पर पथर लगा हुआ है जहां पर आप सामण रख सकते हैं यहां थी सामन रखने का अच्छा स्पेस मिल जाता है यहां पर नीचे को बाढ़ी अच्छा ऐसां यहां ऑपको पूरा किम का सामान अच्छी तरीके से ऑन्य ıt यहां से कीचन से थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो यहां आप आजाता है वॉच एरिया wash area यहाँ पर अगर आप देखें तो बहुत अच्छा space wash area का आपको मिल जाता है प्लस यहाँ पर लेट बास मिल जाता आपको यहाँ पर लेट बास complete यह देखें इसके बाद आप आपको यहाँ पर एक बहुत अच्छा चीज दिया हुआ वेंटिलेशन में आपको यहां पर अभी देखिए कोई लाइट नहीं जल रही है लेकिन फिर भी बहुत सब्सक्राइब लाइट ज्यादा जरूवत नहीं है अगर यहां पर लेट बाद के ऊपर आप देखें तो यहां पर अच्छा आपको इस्पेस मिल जाता है यहां पर सा लाइडरोव गया रखा हुआ है और यहां पर इस बेटरूम की वाल पेंट टेक्स्चर किया हुआ है जो बहुत फोकसूरत दिख रहा है यह हो जाता आपका बेडरूम है तारा पैंटेडे वेल बहुत अच्छी तरीके से बना हुआ है यहां पर आपको सामन रखना हो रह स सकते हैं light fitting everything is complete तो यह हो जाता है अब हम आपको लेके चलते हैं आगे रूफ पे तो दोस्तों यहां से हम चलते हैं रूफ की तरफ यह दिखिए यहां से सीडिया दी हुई है इस्टिल की grilling यहां पर देखने को मिल सकते हैं आपको यहां पर बहुत अच्छी खूबसूरत दिख रही है यह स्टेर के पास में और यह जो इसीडिया देख रहे हैं इसके उपर आप पत्थर लगा हुआ है ग्रेनाइट पत्थर जो कि बहुत ही खूबसूरत तरीके से लग आगे चलते हैं अब रूफ पर यहां से छट पर आने का आपको रास्ता बिल जाता है तो यह आगे हमारा रूफ कि देखिए यहां पर आपका बहुत अच्छा से तरीके से बहुत अच्छा बढ़िया च्छत दिया हुए जहां पर आप आराम से रात में बेटके खाना भी खा सकते हैं दिन में कपड़े सुखा सकते हैं एक बहुत अच्छा सफिशेंट स्पेस यहां पर आपको देखने क यहां से दिया हुआ है तो यहां पर आपका आजाता है वाटर टेंग और यह जो वेंटिलेशन था इसमें वेंटिलेशन पर बहुत अच्छा यह एक शीट रखा हुआ जिस पर आपका पानी नीचे नहीं गिरेगा तो दोस्तो देखा आपने यह जो परौपर्टी दी 10-50 का बना हुआ था और यह परौपर्टी आपके लेकर आए ना मा भग्मती बिल्डर्स जो की सिर्फ परौपर्टी नहीं एक भरोसा भी आपके लेकर आते हैं तो आगर आपको यहां परौपर्टी पसंद आती है तो hope कि आपको यह पसंद आया होगा, इसी तरह की प्रॉपर्टी आप देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जहांकर हम आपके लिए लेकर आते हैं, हमेशा एक नई तरह की प्रॉपर्टी, thank you.